बीजेपी द्वारा मोहला मानपूर की घटना को लेकर राज निर्वाचन आयोग में शिकायत के जाने पर सेम भुपेश बगेल ने पलटवार करते हुए कहा कि पिछले समय आरोप लगाए कि बीजेपी कारेकरताओं की हत्या हुई मैंने उस समय कहा था कि एनाये से जाज करा रुका कौन है राजनीती ना करें बुपेश बगेल ने यह भी कहा जैसे ये डी ऐटी घूंकर जाच कर रहे हैं वैसे ञाज करा ले सामने आना चाहिए जहां चाहे पुलीस करे या एनाईये से चांच करा ले एरपोर्ट पर कर्ज माफी के ऐलान को लेकर सीएमभू पेश बखेल ने ये भी कहा कि हमने चौंती घोशना की है सरकार आने पर फिर से हम किसानों का कर्ज माफ करेंगे चार गैरंटी हम दे चुके हैं और किसानों में बड़ा उत्सा भी है जो पैसा किसानों को मदद मिली थी आप कर्ज माफी कि क्या है थे जितना किसान हमारा मभूत हो हमारा अर्थ ब्यूस्ता उतना मभूत होगा पिछले पांसाल हम उने देखा कि यहां के व्यापार ब्यूसाय बढ़ा है मंदी का असर दूसरे राजियु भला रहा लिए चट्ड़ा में बिल्कुल मंदी का असर नहीं रहा जो पैसा किसानों की खाते में गया है वो बजार में आए बड़े उद्योग NOG पाति को पैसा देंगे तो बजार में नहीं आता तरवे 14 लाग करोर रुपिया बड़े उद्ड़यों करों रुपिया बड़े बड़े कि उसको परिभासित करना चाहिए एक जिसको मिलेगा इसको नहीं मिला करकें। जैसे पिछले समय हम लोगोंने किया ता उसी तरजी पे होगा उसके बाद उसके बाद कियो हो रही। तुरह kau रही। उसके बाद इसे ना पिर क्या है। HER विशे पांट सालिगी ही धान्समय है।। पिछ जवाब दे गई तुरह χाण outta उसी तरजी पे होगा। जहें पिछले कायरकाल में लिए पिछले समय जो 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 पहले किया था उसी जहाजा पर उताब यह लोग कुछ करेंगे नहीं इनको मालूम है सवाज इसले कर रहे हैं तो उनको इंपक्ष मराना है धन्यवाद उसके लिए अजाजी को